दोस्तों अगर आप भी कॉम्पिटिटिव कोडिंग की प्रैक्टिस कर रहे हो तो फिर ये वीडियो आपके लिए है, जिसके अंदर जो है मैं बताऊंगा Python के ऐसे पांच Interesting Funtions जो कि एक लाइन में होते हैं, वन लाइन कोड है, जिसके थ्रू आप जो है मल्टीपल बिगर से बिगर प्रॉब्लम को जो है ईजीली सॉल्व कर सकते हैं। ऐसे प्रॉब्लम्स को जिसके लिए 10 से 12 लाइन का कोड लगता है उसको जो है आप बस एक ही लाइन में सॉल्व कर, कर सकते हो। Python का जो itertools है उस पैकेज के अंदर के ये फंक्शंस है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहला जो फंक्शन है वो itertool का है, जो है कॉम्बिनेशंस वाला। जब भी कभी ऐसा प्रॉब्लम आता है कि जहाँ पे आपको एक लिस्ट दिया जाता है और उसके आपको नंबर ऑफ कॉम्बिनेशंस फाइंड करना है, तो ऑब्वियसली आप जो है दो फॉर लूप्स का इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि लाइन ऑफ कोड तकरीबन 6 से 7 लाइन का हो जाएगा। उसके, उसको यूज़ किए बगैर जो है आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। जिसका जो भी ये होता है सिंटेक्स होता है itertool डॉट कॉम्बिनेशंस या इटरेबल्स। इटरेबल्स मतलब जो भी लिस्ट दी गई है आपको वो लिस्ट पास करो और उसके बाद आपको आर मतलब जो ही साइज़ बताओ कि आपको कितने साइज़ का कॉम्बिनेशन पाहिजे, मतलब, मतलब कि दो कॉम्बिनेशन, तीन कॉम्बिनेशन, मतलब जो भी टाइप्स है वो सारे जो है आप जो है पास करा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है for itertools from itertools import combinations. यहाँ पे लिस्ट दी है, लिस्ट दी गई है नम्स नाम की। यहाँ पे कॉम, कॉम जो भी हमें रिटर्न होगा वो भी लिस्ट के फॉर्मेट में ही होगा और यहाँ पे कॉम्बिनेशंस को पास किया गया है नम्स जो कि ये लिस्ट है जो हमने, हमने इनिशियलाइज की है और यहाँ पे हमने 2 दिया है, मतलब दो टाइप्स के अभी जो है कॉम्बिनेशन चाहिए। इसकी मैं आपको यहाँ पर रन करके दिखा रहा हूँ, यहाँ आप नीचे देख सकते हैं one comma two, one comma three. यहाँ पे हमें कॉम्बिनेशन मिल रहे हैं एकदम ईजीली, हमको जो है जितने चाहिए उतने कॉम्बिनेशन। जैसे कि अभी अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मेरे को कॉम्बिनेशन की साइज़ 3 हो तो फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे 1 2 3, 3 साइज ऑफ कॉम्बिनेशन जो है। ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं जहाँ पे आपको बताया जाता है कि कोई भी टू साइज़ के कॉम्बिनेशन जिसका जो है अपर सम जो है मैक्सिमम हो वो पास करे, तो वहाँ पे आप जो है ये कॉम्बिनेशन फंक्शन जो है यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद वाला जो सब इजी फंक्शन है, अगर आपको कंडीशन ऐसे दी जाए कि आपको जो है एक लिस्ट दिया गया है और लिस्ट के अंदर आपको बता, बताते हैं कि ज़ीरो से पहले के सारे नंबर या कोई भी नंबर से उसके पहले वाले नंबर्स उस लिस्ट में से डिलीट करना है या रिमूव करना है, तो फिर उसके लिए ऑब्वियसली आप कोड लेंगे, फॉर लूप लगाएंगे और इफ कंडीशन में चेक करेंगे कि वो नंबर आ रहा है, अगर नहीं आ रहा तो वो जो, जो भी नंबर है फर्स्ट वाला उसको रिमूव करे। इस तरीके से आप जब तक रिमूव करते जाएंगे जब तक कि वो नंबर नहीं मिलता। एज if अगर हम कंसिडर करते हैं ज़ीरो नंबर, अब ये हमें लिस्ट दी गई, दी गई है और यहाँ पे ज़ीरो के पहले वाले सारे एलिमेंट्स को अगर हमें रिमूव करना है तो ऑब्वियसली हम उस मेथड को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे बेहतर वाला जो भी सोल्यूशन होता है वो है ड्रॉप वाइल। itertools के अंदर जो फंक्शन नाम है वो है ड्रॉप वाइल फंक्शन नाम है। हमने इसको इम्पोर्ट किया, यहाँ पर हम मैंने उसको जो है लिस्ट पास कर दी है और यहाँ पे मैंने फिल्टर नाम की एक दूसरी लिस्ट बना ली है जिसके अंदर मैं जो है सोल्यूशन को स्टोर करने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ड्रॉप वाइल लैम्डा फंक्शन को मैंने पास किया है और मैं बता रहा हूँ कि एक्स के वो सारे वैल्यूज़ जो कि ज़ीरो ज़ीरो आने से पहले वाले सारे वैल्यूज़ को जो है वो ड्रॉप कर दे। ये फंक्शन का जो है भी सिंटैक्स है। यहाँ पे आप जो है यहाँ पे आप जो चाहे वो पास कर सकते हैं, जैसे कि ये ज़ीरो हो, वन हो, टू हो, आप जो चाहे वो पास कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मैं रन करके दिखा रहा हूँ कि बराबर ज़ीरो के पहले वाले सारे वैल्यू जो है रिमूव हो चुके हैं। अगर मैं आपको यहाँ पे ज़ीरो के बदले अगर तीन लिख के दिखाता हूँ तो फिर तीन से पहले सारे एलिमेंट्स जो है रिमूव हो गए हैं, जो कि ओनली सिंगल लाइन फंक्शन है। सिंगल लाइन से आप जो है इसको वर्क कर पा रहे हो। इसके लिए कोई फॉर लूप लिखने की ज़रूरत नहीं है, तीन चार लाइन का कोड लिखने की ज़रूरत नहीं है। लाइन ऑफ कोड डिक्रीज हो जाते हैं और सिंगल लाइन में अब जो है आप जो है इसका सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहा हूँ। इसी इसी की तरह अभी बाकी और तीन के तीन फंक्शंस के बारे में बताऊंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और जो चेन वाला रूल है सबसे बेहतरीन जो मेरे को अच्छा लगा ये वाला रूल। अगर आपको जो है दो लिस्ट को अपेंड करना है, दो लिस्ट को जो है कंबाइन करना है, तो उसके लिए आप अलग अलग different different types of method है, लेकिन आपको मैं एकदम सिंपल वन लाइन का मेथड आपको बताऊंगा। हमने फॉर लूप लिया, सिंगल फॉर लूप है, वहाँ पे जो है हम आइटम्स पास कर रहे हैं। आइटम्स जो है डायरेक्टली चेन फंक्शन यूज़ करने की, अगर हाँ चेन फंक्शन यूज़ करके जो है हम नम्स को भी और लेटर दोनों के मतलब दोनों लिस्ट को एट ए टाइम हम पास करा रहे हैं। मतलब ये अभी तक आप ये जानते थे क्या, मतलब अभी तक जो भी आप पास करा रहे हैं फॉर लूप में बस एक ही लिस्ट पे आप वर्क कर पा रहे थे, लेकिन आपको जब भी ऐसा कंडीशन आता है कि दो लिस्ट पे आपको सेम ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो सिंगल चेन यूज़ किया जाए। अगर चेन यूज़ करने से दो मल्टीपल लिस्ट है उनके ऊपर आप जो है सेम ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं डायरेक्टली वो लिस्ट को। यहाँ पे दो लिस्ट हो, तीन लिस्ट हो, दस लिस्ट हो, जितने लिस्ट चाहे उतने लिस्ट आप पास करा के जो है अपना काम बना सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर लिस्ट के लिए एक सेपरेट फॉर लूप लिखे, मतलब इसकी चीज़ की कोई ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं चेन डॉट अपेंड के थ्रू जो है हम सारी लिस्ट को नंबर्स को अपेंड कर रहे हैं। या आप आपको जो ऑपरेशन परफॉर्म करना है यहाँ पे आप फॉर लूप में अपना लॉजिक लेके ऑपरेशन परफॉर्म करें, हर वो लिस्ट के लिए जो है वो वर्क कर पाएगा। तो फिर ये था तीसरा वाला। इसके बाद बाद वाला आता है स्लाइसिंग वाला। आप जो है आपके सामने जब भी बहुत से अगर आप लीट कोड के प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो या हैकर रैंक के या कोड ड्रिल के, आप जहाँ कहीं भी आप जो है कोड सेफ के जो भी प्रॉब्लम्स अगर सॉल्व करते हो तो वहाँ पे आपने एक कंडीशन तो ऐसी देखी होगी कि आपको लिस्ट दिया जाता है और वहाँ पे आपको बताया जाता है कि लिस्ट के बस इवन इंडेक्स के वैल्यूज़ को अलग किया जाए या और इंडेक्स के वैल्यू को अलग किया जाए या उनके ऊपर कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करे। तो फिर वहाँ पे भी हम जो है बहुत चार पांच लाइन ऑफ कोड लिखते हैं। फिर इससे सिंपल मेथड आपको बताऊंगा इस स्लाइसिंग वाला। इस इस स्लाइसिंग के थ्रू आप जो है एकदम सिंपल के तरीके से उसका सिंटेक्स बताता हूँ मैं कि आपने जो है जो भी लिस्ट है उसको पास करी, फिर उसके बाद जो है आपने जो है बताया कि कहाँ से कहाँ, मतलब ज़ीरो से लेके एन तक, मतलब जितनी लिस्ट की साइज़ है वहाँ तक या ज़ीरो से लेके टेन तक जितना आपको चाहिए स्टार्टिंग इंडेक्स और एंडिंग इंडेक्स पास करना है और कितने स्टेप से आपको जो है स्लाइसिंग करनी है। मतलब दो दो मतलब one two three four five six इस अकॉर्डिंग दो चार छः आठ दस इस तरीके से स्लाइसिंग करनी है, या वन थ्री सिक्स नाइन इस तरीके से स्लाइसिंग करनी है। इस स्लाइसिंग का जो भी स्टेप्स है आपका, कितने स्टेप्स में आपको स्लाइसिंग करनी है ये पास करना है। मैं आपको जो है यहाँ पे कोड बताता हूँ। नेम्स लिस्ट के अंदर जो है मैंने लिस्ट पास की है, जो कि एक टोटल छः नेम है। एलिस है, बॉब है, चार्ली है, डॉन है, रॉब है, सोडिया है, सैडी है। मतलब यहाँ पे मैंने जो है ये लिस्ट पास कर दी है, कुछ नाम मैंने ऐड किया है। अब यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कि स्लाइसिंग फंक्शंस मैंने कॉल किया है। यहाँ पे आप नम्स लिस्ट जो कि ये लिस्ट को पास किया, अब मैं उसको बता रहा हूँ कि जीरो से लेके लेंथ ऑफ जो भी लिस्ट है, लिस्ट के लेंथ तक जो है ये इटरेट है। और ये क्या करना है, इटरेट दो से करना है, मतलब पहला वाला एलिमेंट आएगा, फिर उसके बाद डायरेक्ट चार्ली आ रहा है, आप आउटपुट में देख सकते हो। फिर से आपको मैं रन करके बता रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं एलिस के बाद डायरेक्ट चार्ली आ रहा है, बॉब नहीं आया लिस्ट में। अगर मैं चाहता हूँ यहाँ से अगर मैं तीन कर दूँ, तीन कर दूँ तो आप देख सकते हो डायरेक्टली वन तो ये वन टू थ्री, थर्ड वाले एलिमेंट कौन सा है, डॉन है, तो फिर डायरेक्टली डॉन आ गया। इस तरीके से जो भी आप जितने इंडेक्स से चाहिए उतने इंडेक्सिंग से, जितने स्टेप से चाहिए उतने स्टेप से आप स्लाइसिंग कर सकते हैं। ये मतलब ये पॉसिबल अगर था कि इससे पहले हमने जो है बहुत से मतलब लिस्ट के अंदर बहुत से ऑपरेशन परफॉर्म किए, लेकिन ऐसा इससे पहले अगर पॉसिबल आपको था क्या। अगर आपको ये चीज़ नहीं लग रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और लास्ट वाला जो आता है ग्रुप बाय आता है, जबकि आपको ऐसी कंडीशन दिया जाए कि जो भी लिस्ट है उसको एक डिक्शनरी में कन्वर्ट करो और उसकी जो भी की वैल्यू है वो एलिमेंट की स्टार्टिंग इंडेक्स होनी चाहिए। ऐसे जब भी प्रॉब्लम्स आते हैं ना, वहाँ पे आप जो है इस ग्रुप बाय का फंक्शन यूज़ कर सकते हैं। वहाँ जहाँ पे आपको जो है एक लिस्ट हमने पास की है, अब आउटपुट में आप देख सकते हैं कि ए से ए से डायरेक्टली एलिस को इंडेक्स कर रहे पा रहे हैं, बी से बॉब को, सी से चार्ली को। ये कि ऑपरेशन हम कर पा, कर पा रहे, किस वजह से कर पा रहे, ये ग्रुप ग्रुप बाय की वजह से, ग्रुप बाय फंक्शन यूज़ करने की वजह से। जैसे कि आप जो है हमने यहाँ पे एक लिस्ट बनाई है और उसके बाद itertool dot group by, group by क्या किया, इन नेम लिस्ट को जो है ग्रुप बाय किया और उनको ग्रुप बाय में है ना हम एक्स के स्टार्टिंग इंडेक्स के वैल्यू को स्टोर कर पा रहे हैं। मतलब जो कि एलिमेंट का जो है स्टार्टिंग इंडेक्स है उसके अंदर हमने स्टोर किया किसने, ग्रुप लिस्ट के अंदर। ये फिर बाद में जो है हम की और ग्रुप यहाँ पे फॉर लूप में एक न्यू डिक्शनरी क्रिएट की और उसके अंदर की और वैल्यू वाले पास कर रहे, की और वैल्यू के थ्रू जो है ग्रुप लिस्ट को हम ये कर रहे हैं, मतलब ज्वाइन कर रहे हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं की को ज्वाइन कर रहे हैं और लिस्ट के अंदर जो है ग्रुप पास कर रहे हैं, जो कि हमारे पास ग्रुप लिस्ट में क्या है, जो भी एलिमेंट है उसका स्टार्टिंग इंडेक्स नंबर है, और जैसे एलिस का ए स्टोर है, बॉब का बी है और चार्ली का सी है, ये सब चीज़ें स्टोर है। और यहाँ से हमें फॉर लूप में हम उन दोनों चीज़ों को की और वैल्यू को जो है वो साथ में ज्वाइन कर रहे हैं। ये ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद हमें जो है एक डिक्शनरी मिल रही है, जो हमने डिक्शनरी क्रिएट किया था वहाँ पर हमने डिक्शनरी अपडेटेड डिक्शनरी मिल रही है, जहाँ के जहाँ पे हमें वही लिस्ट के सारे वैल्यूज़ मिल रहे हैं और वो की और वैल्यू पेयर में भी ज्वाइन हो चुके हैं। तो फिर ये थे कुछ पांच Funtion, Interesting Funtion जो कि आपको जो है कॉम्पिटिटिव कोडिंग में हो या प्रोजेक्ट्स वगैरह आपको जहाँ भी बनाना हो, जो भी आपको लॉजिक लगानी हो, इसके अंदर आप हेल्प हो सकती थी, बहुत हेल्पफुल थे मेरे ख्याल से। तो जैसे कि कॉम्बिनेशन था, ड्रॉप वाइल था, ड्रॉप वाइल सबसे बेहतरीन है। और ये चेन वाला मतलब दो, दो तीन चार पाँच मतलब दस लिस्ट है और दस लिस्ट पे सेम ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो डायरेक्टली चेन फंक्शन के अंदर पास करा दो और ऑपरेशन आप जो है परफॉर्म कर पाएंगे। तो फिर ये स-, ये थी सिंपल से लॉजिक्स, जैसे कि स्लाइसिंग कर सकते हैं आप लिस्ट का, ये सारी चीज़ें पॉसिबल थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।